नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, झारखंड की टॉप updates लेकर जो है आपके समक्ष उपस्थित हूं। सबसे पहले तो बात करते हैं दोस्तों, साहेबगंज सदर अस्पताल में पीएसए प्लांट का उद्घाटन जो है वो मुख्यमंत्री ने किया। साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि साहेबगंज अस्पताल में पहले से ही आरटीपीसीआर लैब जो है वो चल रही है और दो कार्डियक एम्बुलेंस की सुविधा पहले से ही है। तो मुख्यमंत्री ने ये कहा कि राज्य के अंदर स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ाने के लिए राज्य सरकार काम कर रही है। अब सवाल यह उठता है कि जब झारखंड की स्थिति अभी आप सभी से वाकिफ़ हैं, आप सब मौतें लगातार राज्य में मौत मृत्यु दर में बढ़ोतरी हो रही है, हालांकि सरकार अपनी कार्यशैली की पीठ बार बार थपथपा रही है, लेकिन हेमंत सरकार से मेरी अपील रहेगी कि जिस तरीके से विशेषज्ञ सितंबर अक्टूबर में तीसरी लहर को लेकर लगातार रेखांकित कर रहे हैं, तीसरी लहर से बचने के लिए जो भी आवश्यक कदम झारखंड को उठाने चाहिए उसे तत्कालिक तौर पे उठाया जाए, क्योंकि ये बड़ा महत्वपूर्ण है। जब हम बात करते हैं तीसरी लहर से बचने के तमाम तरीकों के बारे में, ये समझना बेहद ही महत्वपूर्ण हो जाता है कि उसके लिए बड़े लेवल पर मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत झारखंड को पड़ेगी। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना संक्रमण की जो बातें आप तक निकल कर सामने आ रही है। बहुत सारे जगहों पर ऐसे भी लोग हैं जो दबी जुबान में कुछ कुछ बातें बता रहे हैं। किसी किसी गांव में टाइफाइड का भी प्रकोप जो है वो चल रहा है और बहुत सारे जगहों पे कोरोना की चेकिंग भी ग्रामीण क्षेत्रों में नहीं हो रही है। तो ये मुझे लगता है कि ज़्यादा जन जागरूकता इसके पीछे फैलाने की ज़रूरत है। कोरोना नाम पर मत जाइए, जिस तरीके की भयावहता दिखाई जा रही है वो सिर्फ इसलिए ऐसा हो पा रहा है क्योंकि लोग लेट से जांच कराने अगर पहुंचेंगे या लेट आप करेंगे डॉक्टर तक पहुंचने में तो समस्याएं और बढ़ सकती है। सीएम ने यह कहा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में उनकी नज़र है और फिलहाल कोरोना टेस्ट और टीका ये दो ऐसे माध्यम में ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग और लोगों तक टीकाकरण पहुंचाना, इन्हीं रास्तों से कोरोना पर विजय जो है वो हासिल होगी। चलिए दोस्तों, जनप्रतिनिधियों को शामिल करके झारखंड में टीकाकरण के लिए जन जागरूकता अभियान जो है वो चलाया जाएगा। मुख्यमंत्री सीएम ने इसको लेकर जो है निर्देश दिया है, तमाम जनप्रतिनिधियों को इसमें शामिल किया जाएगा ताकि लोगों पर इसका पॉजिटिव असर हो। दोस्तों, कुछ और बड़े महत्वपूर्ण updates अपने तमाम दर्शकों को बता दूं, खास करके मौसम में बदलाव जो है वो देखा जा रहा है। गुरुवार को झमाझम बारिश जो है राजधानी रांची और इसके आसपास के इलाकों में हुई। 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवाओं हवाओं की भी चलने की संभावना है। तो trough line, east west trough line के कारण राज्य में अगले दो दिनों तक हवा और प्री मानसून रेन के साथ वज्रपात की भी संभावना है।
तो ये बहुत ही बड़ा अपडेट है मौसम को लेकर। चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं संक्रमितों की। अगर हम राज्य में एक्टिव केसेस की संख्या की बात करें तो रांची, पूर्वी सिंहभूम, रामगढ़, बोकारो और हजारीबाग में एक्टिव केसेस जो हैं वो ज़्यादा हैं। रांची में चौदह हज़ार आठ सौ इक्यानवे एक्टिव केसेस हैं, पूर्वी सिंहभूम में चार हज़ार आठ सौ चौंतीस, रामगढ़ में चौबीस सौ तिरासी, बोकारो में अट्ठाईस सौ चालीस, हजारीबाग में तैंतीस संतावन। दोस्तों, मई में अगर हम मौतों की बात करें तो हज़ार पार का आंकड़ा है। पिछले साल दो सौ सैंतालीस दिनों में हज़ार का आंकड़ा पार हुआ था। इस बार जो है ऐसी स्थिति देखने को मिल रही है। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे अगर आपको कोरोना के लक्षण हैं तो आप टीका लेने से बचेंगे और टीका जहां पर लेने जाएंगे अगर आपको ज़्यादा शक लग रहा है तो कोरोना टेस्टिंग जो है आप करा सकते हैं। बिना लक्षण वाले मरीज जिनको कि कोई प्रॉब्लम नहीं है वो आराम से टीका ले सकते हैं। 18 प्लस का टीकाकरण अभियान पूरे झारखंड में चल रहा है और टीकाकरण अभियान को सफल बनाने के लिए आप लोगों की सामूहिक जन सहभागिता की जरूरत पड़ेगी। इसके लिए लगातार जो है झारखंड की सरकार मेहनत कर रही है और Alltime Public India आपसे अपील करती है कि टीका जो है अभी तक जो रिसर्च में सामने आया वो मैं बातें आपको बताते रहता हूं। हालांकि हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, एक टीका का ही दो डोज लेना है। आप भी सचेत रहिएगा और सरकार से भी अपील करेंगे कि वैसे जगहों पर जहां टीकाकरण के लिए जो मोबाइल जिनके घरों में नहीं है या फिर जिनको और ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है उसके लिए भी सरकार जल्द से जल्द सोचे। चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं पारा शिक्षकों के मामले को लेकर। अभी तक कोई ठोस प्रतिक्रिया सरकार की तरफ से नहीं आई है। पारा शिक्षकों के लिए कल्याण कोष की सुविधा शीघ्र ही देने को मुख्यमंत्री ने कहा है। इस पर पारा शिक्षक संघ ने दुर्घटना सामान्य मृत्यु पर पाँच लाख नई नियमावली जो लागू हो रही है दोस्तों, कल्याण कोष के साथ साथ पारा शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष टेट सफल प्रमोद कुमार ने कहा है कि नई नियमावली लागू का अनुरोध जो है जल्द से जल्द लागू किया जाए। साथ ही दुर्घटना सामान्य मृत्यु पर पाँच लाख, सेवानिवृत्ति होने पर न्यूनतम पाँच लाख, पुत्र पुत्री के उच्च शिक्षा के लिए और पुत्री की शादी के लिए न्यूनतम तीन लाख बिना ब्याज लोन और गंभीर बीमारी की स्थिति में भी राशि सरकार जल्द से जल्द उपलब्ध कराएं। दोस्तों, 16 तारीख से कुछ जो है चेंजिंग इधर से उधर, अगर आपको राज्य के अंदर जाना है या राज्य के बाहर, दोनों जगहों के लिए चेंजिंग का ऐलान किया गया है। आपको दो तीन चीज़ें यहाँ पर बता दूं कि पहले जिस तरीके से ई पास की सुविधा रहती थी ना, ठीक उसी तरीके से ई पास की सुविधा रहेगी। पूरी जो एसओपी है वो मैं कोशिश करूंगा कल आपको जो है बता दूं। रांची से बिहार या फिर अलग-अलग जगहों से बिहार जाने वाली बस जो है आने वाले दिनों में लॉकडाउन ने बस मालिकों की भी कमर एक तरीके से तोड़ी है। पब्लिक पर तो इफेक्ट पड़ा ही है, कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जो अछूता हो, यानी कि सभी सेक्टर पर इसका इफेक्ट जो है वो देखने को मिल रहा है। कोरोना की लहर को लेकर हर तरफ से अलग-अलग updates आते रहते हैं। अब सवाल यह उठता है कि ये कितने दिनों तक रहेगा। बहुत सारे लोग झारखंड के पूछ रहे हैं कि सर ऐसे में फिर बच्चों की पढ़ाई का क्या होगा, बहुत सारे लोग कह रहे हैं फिर एग्जाम्स का क्या होगा। तो ये कितना दिन रहेगा यह कहना अभी मुश्किल है। हाँ, लॉकडाउन, मिनी लॉकडाउन जो बढ़ाया गया है 27 तारीख तक, उसके बाद की स्थिति क्या होगी उसका आकलन जो है राज्य सरकार जब पूरी तरीके से कर लेगी तो ही उस पर कुछ कहा जा सकता है। अभी फिलहाल राज्य सरकार के तरफ से भी कोई उस तरह की बातें नहीं कही जा रही है। इस पर Alltime Public India की निगाह जो है वो बनी रहेगी। जो भी अपडेट होगा ज़रूर हम आप तक जो है पहुंचाने का प्रयास करेंगे। चलिए दोस्तों, कुछ और महत्वपूर्ण updates अपने तमाम दर्शकों के लिए लेकर आते हैं, क्योंकि आप लगातार जो है जानते हैं, आप समझते हैं, आपने पूछा है। राज्य के अंदर अभी जो स्थिति है वो किसी से छिपी हुई नहीं है और सिर्फ लॉकडाउन में अगर आप बात करें, मनरेगा से जुड़ी योजनाओं के बारे में लोग पूछ रहे हैं, कंस्ट्रक्शन से जुड़ी योजनाओं के बारे में पूछ रहे हैं, तो देखिए न मनरेगा से जुड़ी हुई योजनाओं पर रोक लगाई गई है, न ही कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए कार्यों पर रोक लगाया गया है। तो इस पर स्थिति मैं स्पष्ट कर देता हूं। बाकी जो updates मैंने दिया है आपको उसी तरीके से नियम कानून लागू होंगे। updates मैं लाते रहूंगा और आगे भी। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, लेते हैं आपसे इजाज़त, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड, जय झारखंड।